Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains, एक ऐसा चैनल जहां पर आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करवाई जाती है, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इतना ही नहीं, अगर आप स्टेट बोर्ड पढ़ना चाहते हैं तो UP board, Bihar board, Rajasthan board, MP board भी पढ़ सकते हैं हमारे चैनल Magnet Brains हिंदी पर। इसके अलावा अगर आपको नोट्स चाहिए, बुक्स भी चाहिए तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो सभी कुछ मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ। आज की क्लास जो है class 5th के स्टूडेंट्स के लिए है और हम पढ़ रहे हैं Environmental Studies. तो मेरा नाम है खुशी और पढ़ाती हूँ आपको class 1 to 5th environmental studies. तो स्टूडेंट्स हम कंप्लीट करने वाले हैं अपना Chapter super senses पे हैं हम। हम काफ़ी सारी चीज़ें super senses के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि कैसे super senses हमें किस में देखने को मिली, एनिमल्स में, sense of smelling, sense of sight, sense, sense of hearing, ये तीनों सेंसेस हम ऑलरेडी देख चुके हैं। प्रीवियस क्लास में हमने बड़ा सेंस ऑफ हियरिंग को लेके कि कैसे डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स के ईयर्स जो है कैसे अलग-अलग होते हैं, किसी के बहुत बड़े ईयर्स होते हैं, किसी के छोटे होते हैं, तो किसी के ईयर्स हमें दिखते ही नहीं है, जैसे बर्ड्स और स्नेक ये ऐसे हैं जिनके ईयर्स हमें दिखते नहीं हैं, पर बर्ड्स में छोटा सा होल होता है जो उनके फेदर्स के बीच में छुप जाता है, और वहीं स्नेक के पास कोई ईयर्स नहीं होते, बस वो वाइब्रेशन फील कर पाते हैं। और जो बड़े एनिमल्स हैं जिनके बड़े ईयर्स होते हैं वो बहुत अच्छे से सुन पाते हैं एज कंपेयर टू जिनके छोटे ईयर्स होते हैं, ठीक है। और करी थी हमने कुछ एक्टिविटीज़, तो अगर आपका कुछ चीज़ छूट गई है तो आप पिछले लेक्चर्स भी आराम से देख सकते हो, पिछली क्लासेस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। अब हम आज की क्लास के साथ शुरू करते हैं। आज की क्लास का टॉपिक क्या है? Sound send messages. क्या आपने कभी कोई एनिमल्स को बात करते हुए देखा है? जब एक डॉग वाक करता है, भौंकता है, तो वहाँ से दूसरा डॉग का भी तो जवाब आता है। तो हमने यूजुअली ये चीज़ें तो देखी है, पर क्या आपने देखा है कि कभी कोई मैसेज भेजता हो व्हाट्सएप पे नहीं या कहीं और पे नहीं, पर कहीं कोई एनिमल किसी एनिमल को ही मैसेज दे रहा हो, कोई एक मैसेज, तो कैसे देगा? उनके पास तो फ़ोन नहीं होता। अब आप सोचोगे तो उनका एक अलग वे होता है अपना मैसेज देने का, वो वे हम पढ़ने वाले हैं। Write say it with the sounds, और यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो बहुत इंटरेस्टिंग क्लास है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम पेज नंबर कौन से पे हैं स्टूडेंट? सबसे पहले तो ये देखो पेज नंबर 9 से हम स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। हमने यहीं पे ख़त्म किया था, यहाँ तक हम कर चुके थे, यहाँ तक कि हमने एक्टिविटी जो है वो कर ली थी। हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। टॉपिक है sound send message. तो स्टार्ट करते हैं। High upon a tree a langur warns other of danger like a tiger and leopard. तो जब लंगूर, लंगूर कौन सा एनिमल होता है?
लंगूर होता है एनिमल लाइक मंकी, ये मंकी जैसा ही दिखता है, जैसे ये देखो दिख रहा है, ये लुक्स लाइक अ मंकी, पर ये मंकी से थोड़ा अलग होता है। इसका फेस हमेशा ब्लैक होता है। कौन से कलर का होता है? हमेशा ब्लैक फेस होता है। तो जो लंगूर होते हैं वो बहुत ऑब्वियसली लाइक ऑब्वियसली मंकी की तरह होता है, तो इधर से उधर पेड़ पे कूद सकता है। तो ये इधर से उधर पेड़ पे जब कूदते हैं तो ये ऊपर ऊपर ऊंचे ऊंचे पेड़ पे चले जाते हैं और उनको दूर दूर की चीज़ें दिख जाती हैं। तो इन्हें दूर से देख लिया कि एक टाइगर जो है वो आ रहा है उनकी तरफ, तो वो ये टाइगर का एक sound जो है, ये कोई sound निकालता है और सब एनिमल्स को पता चल जाता है, जो बेचारे छोटे छोटे एनिमल्स हैं जिन्हें वो टाइगर खा सकता है, तो सब एनिमल्स के पास क्या होता है, एक सिग्नल पहुंच जाता है कि टाइगर आने वाला, तो सब छुप जाते हैं। तो ऐसे ही लंगूर जो है एक डेंजर मैसेज भेजता है सारे एनिमल्स को कि टाइगर या लेपर्ड जो है उस एरिया में आ रहा है और सब छुप जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ, एक मैसेज भेजा, पर कैसे भेजता है वो, एक डिफरेंट सा sound निकालता है अपने मुंह से, एक sound निकलता है और सबको समझ में आता है कि अगर लंगूर ये sound निकाल रहा है यानी कि हम सबको छुपना है, टाइगर और लेपर्ड आने वाला है। So the langur does this by making a special warning call. वो एक स्पेशल वार्निंग कॉल बनाता है, यानी कि एक तरह का sound बनाता है, स्पेशल sound बनाता है जिसके थ्रू सारे एनिमल्स को पता चल जाता है कि आसपास एक जो टाइगर या लेपर्ड आने वाला है। ठीक है, ये तो हो गई लंगूर की बात। फिर बर्ड्स भी ऐसा ही sound निकालती हैं। बर्ड्स क्या करती हैं, birds also give alarm calls to warn about the danger. कोई भी डेंजर आने वाला, आने वाला होता है तो बर्ड्स भी जो है डिफरेंट डिफरेंट sound निकालती है। क्या क्या डेंजर हो सकता है, जैसे जैसे अभी हमने देखा कि कोई बड़ा खूंखार जानवर जैसे कि टाइगर, लायन, लेपर्ड, ये लोग आ रहे हों तो हम बर्ड्स जो है वो भी बता देती हैं डिफरेंट sound के through. Some birds even have different sounds for different kinds of danger. और बर्ड्स के पास तो अलग-अलग डेंजर के लिए अलग-अलग sound भी होता है। जैसे कि for example there is a different warning call if the enemy is coming from the sky. अगर कोई बड़ा सी बड़ी सी, अ, चिड़िया बोलो या बड़ी सी कोई बर्ड आ रही है ऊपर से, तो वो अलग तरह का sound निकालेंगे। और कोई ग्राउंड पे, और if enemy is on the ground तो वो अलग sound निकालेंगे। एनिमी का क्या मतलब होता है स्टूडेंट्स? एनिमी मतलब दुश्मन। तो अगर दुश्मन ऊपर से आ रहा है तो बर्ड्स अलग sound निकालती हैं, दुश्मन अगर ग्राउंड से आ रहा है तो अलग sound निकालती हैं। तो ऐसे वो अपने आसपास के लोगों को एक सिग्नल दे देती हैं कि डेंजर इज कमिंग, तो सब जो हैं वो छुप जाते हैं या बचने के लिए अपनी जगह ढूंढने लगते हैं। तो इस तरह से जो बर्ड्स या एनिमल्स भी हैं वो डिफरेंट डिफरेंट साउंड्स निकालते हैं। नेक्स्ट क्या है, fishes give alarm call by electric signals. आप देखोगे कि वाटर में, this is what, this is what a water, fishes कहाँ रहती हैं? वाटर में। वाटर में वो क्या देती हैं, वाटर में इलेक्ट्रिक सिग्नल्स देती हैं। अलग से आपको सिग्नल्स दिखेंगे वाटर के अंदर, इसका मतलब है कि कुछ, कुछ डेंजर होने वाला है। तो फिशेस भी जो हैं वो भी एक सिग्नल देती हैं। तो कितने सारे एनिमल्स एक दूसरे को बचाने के लिए अलग-अलग सिग्नल्स देते हैं। Then some animals start behaving in a different way. कुछ बार कोई एनिमल sound तो अलग नहीं निकालते, पर वो अलग तरीके से बिहेव करने रह-, लगते हैं। एकदम से जैसे नॉर्मली जो एनिमल रहता है हर दिन वैसे नहीं, वो अलग सा बिहेव करने लगेंगे, इधर उधर जाने लगेंगे, भागने लगेंगे, अज-, अजीब अजीब सी हरकतें करने लगेंगे। तो वहाँ के लोगों को समझ आने लगता है कि कुछ तो अलग होने वाला है, कुछ तो प्रॉब्लम है। So when an earthquake और storm is about to come, जब अर्थक्वेक यानी कि भूकंप, जब ऐसा कोई नेचुरल कैलामिटी जिसे हम कहते हैं, कोई भी भूकंप, आंधी, तूफान, बाढ़, ऐसी कोई भी चीज़ जो बहुत नुकसान कर सकती है सभी लोगों का, ऐसी कोई भी चीज़ आने वाली होती है तो भी एनिमल्स को पहले से पता चल जाता है। ये सेंस भी उनके पास ज़्यादा अच्छी होती है। क्यों? क्योंकि उनकी हियरिंग पावर के कारण, उनकी, अ, स्मेलिंग पावर के कारण कई बार उन्हें कुछ चीज़ें पहले ही पता चल जाती हैं। तो इसी कारण से कोई भी भूकंप, आंधी, तूफान, बाढ़ आने वाली होती है तो एनिमल्स को पहले से पता चल जाता है, तो वो कुछ सिग्नल्स देते हैं सभी लोगों को कि समझ जाएँ और उससे बच जाएँ। और ऐसे ही वो या तो कभी सिग्नल नहीं दे पाते तो वो अलग तरीके से क्या करते हैं, बिहेव करने लगते हैं, अलग तरीके से बिहेव करने लगते हैं। So people who live in forest and can observe such behavior of animals come to know of the danger. और ऐसे ही फॉरेस्ट में जो लोग रहते हैं जंगल में, उन्हें समझ में आ जाता है कि लगता है कोई डेंजर आने वाला है, तभी एनिमल्स जो है ऐसे बिहेव कर रहे हैं। यूजुअली हम तो जंगल में रहते नहीं हैं तो हमें तो नहीं समझ में आएगा, बट जो जंगल में ही रहते हैं उन एनिमल्स के साथ, उन्हें ये चीज़ एग्जैक्टली समझ आ जाती है। क्योंकि ऐसा ही एक इंसिडेंट हुआ था जो आपकी बुक में यहाँ पे दिया हुआ है, ये वाले पार्ट पे देखो, ये इंसिडेंट हम पढ़ते हैं। एक इंसिडेंट हुआ था 2004 में। कब हुआ था? 2004 में, जब फ्यू ट्राइब्स, ट्राइब्स कौन होते हैं बच्चों? ट्राइब्स जो फॉरेस्ट में रहते हैं। सो, यहाँ मैं लिख देती हूँ who live in forest. तो ट्राइब्स कौन होते हैं? जो फॉरेस्ट में रहते हैं। तो 2004 में जो फॉरेस्ट में रहते हैं ट्राइब्स, उनके साथ क्या हुआ? They live in forest of Andaman Island. यहाँ पे वो रहते थे, इस यहाँ के फॉरेस्ट में। Notice the animals behaving in a different manner. उन्होंने क्या नोटिस किया? उन्होंने देखा कि एनिमल्स जो है आज अलग तरीके से बिहेव कर रहे हैं। ये सच में हुआ था, वही चीज़ हम डिस्कस कर रहे हैं। दे गेस सम डेंजर, तो उन्हें क्या समझ में आ गया कि लगता है कोई डेंजर है, कुछ खतरा है।
So they moved away to safe part of the island. तो वो कहाँ कहाँ चले गए सब लोग, जितने भी ट्राइबल्स थे, ट्राइब्स थे, वो लोग सब लोग एक सेफ जगह पर जाके पहुँच गए। सून आफ्टर, कुछ ही देर बाद, the island were hit by the tsunami. और कुछ ही देर बाद क्या आ गई, आइलैंड पे एक सुनामी आ गई। But these people were saved. Tsunami वही नेचुरल कैलामिटी आ गई और बट सब लोग बच गए। किसके कारण? एनिमल्स के कारण, क्योंकि उनने पहले ही एक सिग्नल दे दिया कि कुछ डेंजर आने वाला है, तो सब लोग एक सेफ जगह पे, सुरक्षित जगह पे पहुँच गए। और सुरक्षित जगह पे पहुँचने के बाद किसी को नुकसान नहीं हुआ, सुनामी भी आई तो भी किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ। So this is how animal give signals to the people or other animals so they, so that they can move to a safe place. Okay, तो ऐसा हुआ था 2004 दिसंबर में। तो ये स्टोरी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्या बताया, डॉल्फिन्स के बारे में बताया। डॉल्फिन्स क्या करती हैं, वो भी एक डिफरेंट sound निकालती हैं टू मैसेज ईच अदर। अपने एक दूसरे को मैसेज पहुँचाने के लिए वो अलग तरीके का sound निकालती हैं, ठीक है। Scientist believe that many animals have a special language of their own. Scientist का कहना है, जो लोग साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, साइंटिस्ट कौन होते हैं, जो साइंस को स्टडी करते हैं, ठीक है। तो वो उनने क्या कहा कि हमें लगता है हर एक एनिमल की खुद की भाषा होती है, खुद की लैंग्वेज होती है, है ना, सबकी होती है। आपने देखा है सब अलग-अलग एनिमल्स अलग-अलग आवाज़ निकालते हैं। जैसे डॉग जो है वो बार्क करता है, भाऊ भाऊ कहता है, कैट्स मियाओ कहती हैं। तो ऐसे सारे एनिमल्स की अपनी लैंग्वेज होती है। नेक्स्ट क्या है, देखो इसी के साथ आपको पेज टर्न करना था, पेज नंबर 10 पे हैं हम। यहाँ पे देखो ये आप ये चीज़ कर लिया, क्वेश्चंस करने वाले हैं, राइट में दो क्वेश्चंस करेंगे आप। चलो देखो क्वेश्चन क्या है। सबसे पहला क्वेश्चन है, can you understand the sound of some animals और विच एनिमल्स। क्या आप कुछ एनिमल्स का sound समझ पाते हो? sound यानी आवाज जैसी वो निकलते हैं, और अगर हाँ तो कौन से? तो आंसर क्या लिखोगे? ऑफ कोर्स हाँ, हमने भी डिस्कस किया था, डॉग, कैट, काउ, इनका sound हम इजीली समझ सकते हैं। So yes, I can understand the sound of some animals. I can easily tell the sound of dog. Dog क्या करता है? बार्क। कैट, कैट क्या करती है? मियाओ। काउ, काउ का भी होता है मॉ, एंड हॉर्स एक्सेट्रा। तो ऐसे बहुत सारे एनिमल्स होते हैं जिनका sound हमको समझ में आता है। दूर से ही अगर हमको आवाज़ आ रही होगी कि अगर कोई भौ भौ कर रहा है तो हम समझ जाएँगे कौन है, डॉगी है। कोई मियाओ कर रहा होगा तो समझ जाएँगे कौन है, कैट है। तो ऐसे हमें डिफरेंट एनिमल्स के डिफरेंट साउंड्स जो हैं समझ आते हैं।
नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है do some animals understand your language which ones अब ऐसे कोई एनिमल्स होते हैं जो आपकी लैंग्वेज समझ जाएँ। अब जिनके घर में पेट एनिमल्स होंगे, पेट एनिमल्स पता है ना, जो घर में जानवर हम पालतू जानवर पालते हैं, तो वो एनिमल्स हमारी लैंग्वेज समझ जाते हैं। कैसे? क्योंकि वो हमारे साथ रहते हैं, उनको हम बहुत सारी चीज़ें सिखाते हैं, तो जब हम उनको बुलाते हैं उनके नाम से तो वो आ जाते हैं, जब बोलते हैं वहाँ जाके बैठो तो चले जाते हैं, बैठने को बोलते हैं बैठ जाते हैं, खाना खाने को बोलो खाना खा लेते हैं। कैसे? क्योंकि वो हमारे साथ रहते रहते वो हमारी चीज़ों को समझ जाते हैं। तो जिन लोगों के घर पेट एनिमल्स होंगे वो ये चीज़ समझते होंगे कैसे एनिमल्स हमारी चीज़ों को समझते हैं। तो आंसर कैसे लिखोगे? Yes, some pet animals like dog, cow, ox, parrot, etc. understand our language. तो जो pet animals होते हैं वही हमारी लैंग्वेज को समझ पाते हैं, ठीक है। ओनली पेट एनिमल्स, बाकी आप किसी भी बाहर के किसी भी एनिमल को कुछ कहोगे वो नहीं समझेगा, पर क्योंकि पेट एनिमल्स हमारे साथ रहते हैं तो वो हर एक चीज़ समझ जाते हैं। तो यहाँ पे दो क्वेश्चंस जो हैं हमारे हो चुके हैं, ये दो क्वेश्चंस हमने कंप्लीट किए हैं, वन एंड टू। अब हमारे हैं एक छोटी सी एक्टिविटी और एक छोटी सी चीज़ जो आपको जाननी है। क्या जाननी है? से it with sounds. तो आपने भी एनिमल्स के जैसे अभी हमने डिस्कस किया, बहुत सारे साउंड सुने हैं, ठीक है, जैसे डॉग का डिस्कस किया, काऊ का डिस्कस किया, कैट का डिस्कस किया, वैसे ही यहाँ पर एक एक्टिविटी है, क्या लिखा है उसमें, just like birds and dolphins you can also make your own language. तो जैसे कि डॉल्फिन्स और बहुत सारे एनिमल्स की, बर्ड्स की, सबकी अपनी अपनी लैंग्वेज होती है, वो अपने अपने तरीके से सिग्नल्स देते हैं, वार्निंग्स देते हैं। देखा हमने कि कैसे उनने किसको वार्निंग देते हैं, जब कोई डेंजर आ रहा होता है तो वो एक वार्निंग दे देते हैं। तो अगर आपके पास कोई डेंजर आ रहा होगा तो कैसे आप वार्निंग दोगे? तो क्या लिखा है इसमें, you can also make your own language of sounds for giving messages. Remember, you have to talk to your friends with only sounds and no words. अगर सोचो, अगर आपको सिर्फ और सिर्फ sounds में ही बात करनी है, जैसे हा, हु, ये, ऐसे बात करनी है, कैसे बात नहीं करनी है, जैसे अभी मैं बात कर रही हूँ, कोई भी वर्ड्स का यूज़ नहीं करना है, वर्ड्स का यूज़ नहीं करना है। क्या यूज़ करना है? ओनली sounds. क्या यूज़ करना है? Only sounds. How and when will you need to give an alarm call? और कैसे और कब? हाउ यानी कैसे, व्हेन यानी कब। तो कैसे और कब आप लोगों को एक अलार्म कॉल देने की ज़रूरत है। तो अलार्म कॉल हम कब देते हैं? जब कोई डेंजर होता है। क्या होता है? जब कोई डेंजर होता है तभी हम क्या देते हैं, कोई भी अलार्म कॉल देते हैं। तो आप सोचो कि आपके लिए क्या डेंजर है। हो सकता है कि आपके मम्मा पापा कहीं गए हो और आप छुपके से मैगी खा रहे हो और इतने मम्मा पापा आ जाए तो आपको अपने भाई या बहन जिन्हें हम सिबलिंग्स कहते हैं उनको बताने के लिए कोई अलार्म देना हो, या फिर आप क्लासरूम में हो और एक टीचर आने वाले हो तो उन टीचर आने से पहले आपको अपने फ्रेंड्स को अलार्म देना हो। तो ये कोई सिचुएशंस हो सकती हैं आपके लाइफ में कि जब आपको अलार्म देना पड़ जाए। For example when the teacher is coming to the classroom, यहाँ पे उन्होंने खुद ही एक एग्जाम्पल भी मेंशन कर दिया है जो मैंने अभी बताया। तो इसमें आप क्या कर सकते हो, you and your friends can produce some sounds like, कोई, कोई भी डेंजर आएगा तो कैसा sound प्रोड्यूस कर सकते हो, याहू हो हो, ऐसे कोई भी sound आप प्रोड्यूस कर सकते हो, लाइक याहू या हो हो। ऐसे sound प्रोड्यूस करने से सबको समझ में आ जाएगा कि कोई डेंजर आ रहा है। जैसे ही टीचर आएंगी, हर बार अगर आप याहू करोगे तो सबको समझ में आ जाएगा अच्छा अच्छा टीचर आ रही है, क्योंकि वो एक ही sound है जो आप हर बार निकालोगे। तो ऐसे कोई भी साउंड्स अपने मन से भी आप बना सकते हो कि ओ नो या फिर ये, ऐसा करके कोई भी sound आप अपने मन से बना सकते हो। To sound an alarm, this can be used to alert others when the teacher is coming to the class. Others यानी अदर स्टूडेंट्स को अलर्ट कर सकते हो आप ये साउंड्स बनाकर, ठीक है। तो ये एक छोटी सी एक्टिविटी है, यू कैन डू इट, आप भी ट्राई कर सकते हो अपने फ्रेंड्स के साथ, घर में फिर मम्मा पापा के साथ, भाई बहन से के साथ मिलकर काफ़ी सारी चीज़ें ये सब ट्राई कर सकते हो कि कभी आपको वर्ड्स ना बोल के सिर्फ sound निकालना हो जिससे बाकियों को भी समझ में ना आए कि आप किस चीज़ का अलार्म दे रहे हो, और आप अलार्म भी दे दो। So this is what you can do. Okay, so with this our class is completed for today. तो आज की क्लास हमारी कंप्लीट होती है। आज हमने बहुत अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग चीज़ें देखी कि कैसे एनिमल्स आपस में बात करते हैं, कैसे वो अलग-अलग तरह का sound निकालते हैं हमें डेंजर से बचाने के लिए और ख़ुद को भी डेंजर से बचाने के लिए। और फिर क्या देखा, फिर हमने कुछ साउंड्स भी देखे एनिमल्स के कि वो किस तरह से बात करते हैं, क्या उनके साउंड्स रहते हैं, ठीक है। अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक पे क्या पढ़ने वाले हैं? नेक्स्ट टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि एनिमल्स कितना हो, सोते हैं। तो बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो नेक्स्ट क्लास में आप सभी को आना है और अगर आप चाहते हो कि आपके फ्रेंड्स को भी लेकर आना तो उन्हें भी लेके आ सकते हो, पर कैसे, आपको ये वीडियोस को शेयर करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप फ्रेंड्स को भी हमारे साथ लेकर आके साथ में बैठ के पढ़ सकते हो।
ओके, बाकी अगर आप किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक कुछ भी पढ़ना चाहें आप आराम से पढ़ सकते हो हमारे Magnet Brains पर, क्योंकि यहाँ पे आपको quality education free of cost provide करवाई जाती है। अगर आपको कोई बोर्ड्स के बारे में पढ़ना है, जैसे UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board, तो आप Magnet Brains हिंदी पे पढ़ सकते हो। इसके अलावा नोट्स और आपकी बुक्स भी अवेलेबल है, E-बुक्स और E-Notes, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मिल जाएगी। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए स्टे ट्यून।